बिहार के शिक्षा मंत्री जिनको उनके विभागीय सचिव ने विभाग से निकाल बाहर किया है, वो विभागीय सचिव के डर से, आतंक से विभाग में नहीं जाते हैं कभी, मगर बाहर घूम घूम के नए विद्वान बन गए हैं सनातन के, और ऐसी ऐसी बातें कह रहे हैं कि अगर दूसरे धर्म के खिलाफ ऐसे टिप्पणी करेंगे तो सर कलम कर दिया जाएगा, उनका जीना मुहाल हो जाएगा, घर से निकलना मुश्किल हो जाएगा उनके लिए। तेजस्वी यादव भी कब जेल चले जाएं, कब सजा हो जाए, कोई उसमें ठिकाना नहीं है उसका। डर उनको सता रहा है और इसी डर से वो जो सनातन की लहर पैदा हो रही है उसको खंडित करने की और अपने मन की भड़ास निकाल रहे हैं। कहीं बोल रहे थे वो कि बीमार पड़ोगे तो हॉस्पिटल जाओगे कि मंदिर जाओगे। अरे ये ये मूर्खी होगा कि जो बीमार पड़ेगा वो मंदिर जाएगा। महावीर मंदिर के पैसे से चार चार हॉस्पिटल चल रहे हैं, तो मंदिर अगर ना होता, महावीर मंदिर अगर ना होता तो वो चार हॉस्पिटल भी नहीं होते। ये उनको कौन समझाए? तो कम अक्ल लोगों को, अब हमारे परिवार के जो बुजुर्ग हैं वो कहा करते थे कि कम अक्ल लोगों से कभी मुंह नहीं लगाना चाहिए, उनको आप कुछ पैसे दे दीजिए और हाथ जोड़ लीजिए। कुछ एक मुस्लिम नेता सिर्फ विरोध में बोल रहे हैं, जो कम अक्ल लोग हैं वो विरोध में बोल रहे हैं। बाकी आम मुस्लिम जनमानस या दूसरे धर्मावलंबी सभी सहमत हैं, कोई नहीं बोल रहा है खिलाफ में।
नमस्कार, मैं हूं रवि रंजन, आप देख रहे हैं Live Bihar. इन दिनों देश में राम नाम को लेकर चर्चा आम है और पूरा देश ऐसा लगता है वो राममय हो गया है। लेकिन दूसरी तरफ चर्चा ये भी आम हो गई है कि हर किसी को राम के खिलाफ कुछ न कुछ बोलना है। किसी भी राजनीतिक दल के नेता को लीजिए, कोई कहता है कि सनातन डेंगू है, इसे खत्म होना चाहिए, तो कोई हिंदू देवी देवताओं पर बयानबाजी करके वोटों की राजनीति करना चाहता है। असल में आजकल सनातन को ही टारगेट करने का एक जो चलन चला है, इसके पीछे क्या कुछ है? क्या क्या ये कोई साजिश है या ये वोटों की राजनीति है? इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी जी। प्रवीण बागी जी, सबसे पहले आपसे हमारा ये सवाल ये है कि ये सनातन को टारगेट करने का जो चलन चला है, इसके पीछे आपको क्या लगता है, ये क्यों क्यों हो रहा है?
इसकी दो वजह है। एक तो जैसा कि आपने कहा कि वोटों की राजनीति है, और दूसरे कि जो विरोधी बयान दे रहे हैं जो राजनेता, वो बौखलाए हुए हैं और बौखलाहट में अपना बुद्धि और विवेक दोनों खो चुके हैं, और वो क्या बोल रहे हैं ये उनको खुद पता नहीं है। उनको ये डर है कि अगला चुनाव कहीं वो हार न जाएं, उनके मंत्री पद की कुर्सी न छीन जाए, उनके सुख सुविधाएं न समाप्त हो जाएं। इस डर से वो ग्रसित हैं और इसीलिए वो उल्टे सीधे बयान दे रहे हैं।
अब जैसे आप देख लीजिए, शंकराचार्य ने जिस तरह से सनातन की पुनर्स्थापना की थी हिंदुस्तान में, आ, उस समय बौद्ध मतावलंबियों का बहुत प्रभाव हो गया था देश में। उसके बाद शंकराचार्य आए, उन्होंने सनातन की एक बार फिर से स्थापना की, पुनर्स्थापना की। उसके लंबे अंतराल के बाद अब ये काल आया है कि एक बार फिर से सनातन की विजय पताका पूरे देश में फहराने वाली है और यही कुछ लोगों को पच नहीं रहा है। तो वो पुरानी सड़ी गली बातें जिनका अब कोई औचित्य नहीं है, कोई महत्व नहीं है, कोई उसको याद नहीं करना चाहता है, वैसी चीज़ें याद दिला करके और समाज में द्वेष फैलाना चाहते हैं, कटुता का वातावरण पैदा करना चाहते हैं और समाज की एकता और अखंडता को तोड़ने की साजिश है। और इसके पीछे अगर कोई विदेशी साजिश हो तो उससे भी इनकार नहीं किया जा सकता है, क्योंकि बहुत से देशों को भारत की प्रगति, भारत का शक्तिशाली होना, भारत का अंतर्राष्ट्रीय जगत में दबदबा होना, ये फूटी आंखों नहीं सुहा रहा है। तो वो तरह तरह के षड्यंत्र रच रहे हैं, कुचक्र रच रहे हैं। उस षड्यंत्र और कुचक्र में जाने अनजाने भारत के कुछ राजनेता भी फंस जाएं या फंस गए हों तो कोई आश्चर्य नहीं, क्योंकि ये पहले से होता रहा है। इस ये प्रक्रिया की विदेशी साजिशें होती रही हैं।
भारतीय संस्कृति पर हमले तो लगातार हुए हैं। जैसा आप जानते हैं, जॉन मैकाले ने जो कहा था उस समय कि इस देश के लोगों को अगर गुलाम बना के रखना है तो इनकी संस्कृति का नाश करना होगा, और इसी के हिसाब से सब कुछ तैयार किया गया। ये जैसा कि प्रवीण बागी जी कह रहे हैं कि ये विदेशी साजिश भी हो सकती है, इसके पीछे कुछ न कुछ तथ्य हैं, क्योंकि हमारे परिवार को, जो हमारा सबसे बड़ा मजबूत आधार है भारतीय समाज का, उस परिवार को तोड़ने की साजिश चल रही है। टेलीविज़न में इस तरह के सीरियल्स आ रहे हैं और इस तरह की खबरें बनाई जा रही हैं, जानबूझ के भारतीय परिवार को तोड़ने की साजिश है। इसके अलावा आपको लगता है कि ये कैसा सेकुलरिज्म है कि केवल हिंदू और हिंदू परंपरा और सनातन को ही गाली दी जाती है, दूसरे किसी धर्म के बारे में कोई कमेंट नहीं करता? क्या वो कोई डर है या ये सनातन लोग जो हैं, जो सनातनी हैं, उनका एक सॉफ्ट नेचर है, उसके कारण ये होता है?
डर भी है और दूसरे सनातन की उदारता भी है। डर ये है कि अगर दूसरे धर्म के खिलाफ ऐसे टिप्पणी करेंगे तो सर कलम कर दिया जाएगा, उनका जीना मुहाल हो जाएगा, घर से निकलना मुश्किल हो जाएगा उनके लिए। तो इसलिए उसके खिलाफ टिप्पणी कर नहीं सकते। तो सनातन उदार होता है, सबको माफ़ करने वाली परंपरा है इसमें, तो इसलिए इसके खिलाफ अनाप शनाप बोलते हैं और सब ऐसे ही कर रहे हैं। अब आप देखिए कितना विरोधाभास है इनके बयानों में। बिहार के शिक्षा मंत्री जिनको उनके विभागीय सचिव ने विभाग से निकाल बाहर किया है, वो विभागीय सचिव के डर से, आतंक से विभाग में नहीं जाते हैं कभी, मगर बाहर घूम घूम के नए विद्वान बन गए हैं सनातन के, और ऐसी ऐसी बातें कह रहे हैं कि लोगों को हंसी आ रही है, गुस्सा भी आ रहा है, आक्रोश भी मन में पैदा हो रहा है। और सबसे आश्चर्य की बात है कि मधेपुरा जहाँ से ये चुन करके आते हैं, वहाँ के एक पत्रकार मित्र से बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि उन्होंने अपने घर में एक मंदिर बनवाया हुआ है और उसमें किसी बाहरी आदमी को जाने की इजाज़त नहीं है। ये नियमित पूजा करते हैं उसमें और सिर्फ परिवार के लोग ही वहाँ जाते हैं जहाँ घर में जिस भाग में मंदिर बना हुआ है, मगर दूसरी ओर खिलाफ में बयान दे रहे हैं।
अच्छा, ये लालू प्रसाद यादव का पूरा परिवार अभी हाल ही में वो तो तिरुपति गए, सर मुड़वा लिया, लेकिन उन्हीं की पार्टी के नेता हिंदू धर्म के खिलाफ और सनातन के खिलाफ बोलते रहते हैं। तो इसके पीछे क्या आपको क्या लगता है, ये ये कि वोटों की ही राजनीति के बारे में?
वोटों की ही राजनीति है। उन लोगों को यह डर सता रहा है कि उनकी राजनीतिक दुकानदारी अब बंद होने वाली है। जो छल छद्म प्रपंच और नकली धर्मनिरपेक्षता के रथ पर सवार होकर के इतने दिन उन्होंने सत्ता का सुख भोगा और तमाम तरह के ऐशो आराम के साधन जुटाए, भ्रष्टाचार में फंसे, सजा हुई, जेल गए। तेजस्वी यादव भी कब जेल चले जाएं, कब सजा हो जाए, कोई उसमें ठिकाना नहीं है उसका। तो ये डर उनको सता रहा है और इसी डर से वो जो सनातन की लहर पैदा हो रही है उसको खंडित करने की और अपने मन की भड़ास निकाल रहे हैं ऐसा करके वो। अब देखिए कि आपने जो कहा कि तिरुपति गए तो तिरुपति चार्टर प्लेन से गए, परिवार के साथ गए, शादी उन्होंने की वो वैदिक परंपरा से की, और जब उनके परिवार में जो भी समारोह होते हैं या धार्मिक कार्यक्रम होते हैं उसमें बड़े-बड़े पंडित बुलाए जाते हैं।
अच्छा, ये हम जी गए, हाँ।
तो एक ओर तो आप निजी जीवन में पूरी आस्था और निष्ठा के साथ धार्मिक परंपराओं का पालन करते हैं, नीति नियमों का पालन कर रहे हैं, और दूसरी ओर जनता को भड़काने के लिए उल जलूल बयान दे रहे हैं, कह रहे हैं। उनका जो भाषण अभी सार्वजनिक हुआ था, कहीं बोल रहे थे वो कि बीमार पड़ोगे तो हॉस्पिटल जाओगे कि मंदिर जाओगे। अरे ये ये मूर्खी होगा कि जो बीमार पड़ेगा वो मंदिर जाएगा। मगर मजे की बात यह है कि पटना के महावीर मंदिर ने राह दिखाई है। महावीर मंदिर के पैसे से चार-चार हॉस्पिटल चल रहे हैं। तो मंदिर अगर ना होता, महावीर मंदिर अगर ना होता तो वो चार हॉस्पिटल भी नहीं होते। ये उनको कौन समझाए? तो कम अक्ल लोगों को, अब हमारे परिवार के जो बुजुर्ग हैं वो कहा करते थे कि कम अक्ल लोगों से कभी मुंह नहीं लगाना चाहिए, उनको आप कुछ पैसे दे दीजिए और हाथ जोड़ लीजिए। तो वही स्थिति पैदा हो गई है।
अच्छा, हम अपने दर्शकों को ये बताते चलें कि लालू प्रसाद यादव खुद भी एक बार तो उन्होंने ये कहा कि भगवान भोले शंकर ने सपना में कहा कि मीट मछली खाना छोड़ दो, और मैंने खाना छोड़ दिया। बाद में मैंने गोड़ लग के फिर खाना शुरू कर दिया। ये जो आस्था उनके अंदर में है और तांत्रिकों से मिलते रहते हैं वो, वो उनके अंदर है। फिर उनकी ही पार्टी के नेता सनातन धर्म के खिलाफ, हिंदू देवी देवताओं के खिलाफ जब बोलते हैं तो आपको लगता है कि ये उनसे बुलवाया जाता है, ये ये केवल सीधे सीधे वोटों को ये करने के लिए हो रहा है? लालू प्रसाद यादव की सहमति होगी इसमें?
लालू प्रसाद खुद नहीं कुछ बोल रहे हैं, वो चुप हैं, मगर तेजस्वी बोल रहे हैं, तेज प्रताप बहुत संभल कर बोल रहे हैं, मगर उनकी पार्टी के कुछ लोग, खास करके चंद्रशेखर एक नए विद्वान पैदा हुए हैं, फतेह बहादुर, उसके बाद एक और हुए हैं अरुण यादव, ये लोग ज़्यादा मुखर हैं और विरोध कर रहे हैं, बोल रहे हैं बातें।
हम्म हम्म फतेह बहादुर। हम्म हम्म
और जदयू में भी अंतर विरोध है।
हम्म हम्म
एक और जदयू का ऑफिशियल लाइन है कि विरोध नहीं करना है, सभी धर्मों का सम्मान करना है, किसी की निजी आस्था पर, धार्मिक आस्था पर चोट नहीं पहुंचानी है, ये ऑफिशियल लाइन है और जैसा कि नीरज कुमार ने बयान दिया। मगर उन्हीं की पार्टी के जो सांसद हैं नालंदा से कौशलेंद्र कुमार, वो उटपटांग बयान दे रहे थे कि किसी के बेटे की शादी है कि क्या है कि कोई निमंत्रण कैसे देगा, कौन देगा।
कौशलेंद्र
अरे निमंत्रण नहीं देगा, आप तो घर में बैठे थे। Ram Mandir आज बना है तो उसके पीछे संघ परिवार और विश्व हिंदू परिषद और भाजपा की जो कुर्बानी है वो कोई भूल सकता है क्या? उसी बदौलत वो मंदिर आज बन रहा है। कोर्ट का फैसला आया, आप लोग उस समय डर से घर में छिपे हुए थे। तो वो अगर जश्न मना रहे हैं, जिनकी जीत हुई है, जो कुर्बानियों की आज जय पताका लहरा रही है, तो वो जश्न मना रहे हैं, वो जश्न इनको चुभ रहा है आँखों में। तो
अच्छा, दर्शकों को ये बात कि माने ये कैसा सेकुलरिज्म है कि केवल सनातन सनातन धर्म, हिंदू और हिंदू परंपराओं पर ही लोग कमेंट करते हैं और वो कमेंट लोग बर्दाश्त भी कर रहे हैं। क्या आपको लगता है कि देश की राजनीति में जैसे यादव चौदह परसेंट यहाँ की जाति की जनगणना में है और फिर अगर मुस्लिम वोटों को अपनी तरफ करने के लिए ये सब हो रहा है, तो ये सब मिला के पूरे देश में क्या जनता ये बर्दाश्त कर रही है कि, कि इन लोगों को उस तरह से वोट मिल जाएगा? आपको लगता है?
सबकी जमानत जब्त होने वाली है।
हम्म हम्म
आप देख लीजिए, कुछ एक मुस्लिम नेता सिर्फ विरोध में बोल रहे हैं, जो कम अक्ल लोग हैं वो विरोध में बोल रहे हैं।
हम्म हम्म
बाकी आम मुस्लिम जनमानस या दूसरे धर्मावलंबी सभी सहमत हैं, कोई नहीं बोल रहा है खिलाफ में।
हम्म
सब लोगों को लग रहा है कि चलिए एक अच्छा काम हो रहा है, उसमें विघ्न नहीं आना चाहिए, उस, वो अच्छे से वो यज्ञ जो है वो संपन्न होना चाहिए। मगर जिनको ये डर सता रहा है कि उनकी सत्ता संपत्ति छिन जाएगी, सुख सुविधाएं छिन जाएंगी, वो बौखलाए हुए हैं।
हम्म
अब आप देख लीजिए कि जिस दिन वो मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा होगी 22 जनवरी को, तो विश्व के 55 देशों में लाइव टेलीकास्ट हो रहा है उसका, होगा उस दिन।
बाईस
इतने बड़े पैमाने पर आयोजन हो रहा है, पाँच लाख अनुमान है कि लोग उस दिन जुटेंगे अयोध्या में, और अयोध्या का बिल्कुल कायाकल्प हो गया है। तो इतना बड़ा कार्यक्रम हो रहा है, उसमें आपने कोई योगदान नहीं दिया है, तो फिर विरोध क्यों कर रहे हैं? अब उनको डर ये है कि जो लोगों को जाति में और धर्म के बाड़े में बांध करके वो वोट लेते थे उनका मूर्ख बना करके, वो अब छिन जाएगा, क्योंकि ऐसी सनातन की लहर और राम की लहर देश में पैदा हो रही है कि उसके आगे जो भी विरोधी हैं वो चारों खाने चित्त होंगे। तो ये चिंता सता रही है और इसी चिंता में वो विवेक खो बैठे हैं और उल जलूल बातें, उटपटांग बातें बोल रहे हैं ताकि लोग भड़कें और उनका जो प्रभाव है, जो सत्ता है, जो हनक है, वो कायम रहे। मगर अब वो दिन लद गए, अब वो होने वाला नहीं है।
एक और सवाल, खाली एक छोटा सा सवाल लेकर इस बातचीत को हम ख़त्म करना चाहेंगे कि क्या अवैज्ञानिक है, जैसा कि वामपंथी दलों के नेता ये कहते रहे, वामपंथी कहते रहे हैं कि ये अवैज्ञानिक बातें हैं और कोई मैंने गणेश जी वाला की आदमी के सिर पर हाथी का वो कैसे लगा सकते। हम केवल ये कहना चाहते हैं कि जैसे पतरा है, पतरा में सूर्य ग्रहण कब होगा, चंद्र ग्रहण कब होगा, ये पंडित जी दस साल पहले ही बता देते हैं और आज भी। तो ये अवैज्ञानिक कैसे? वैज्ञानिक जिस चीज़ को उस दिन बताते हैं, पंडित जी लोग बहुत पहले बता देते हैं। आपको लगता है ये अवैज्ञानिक है? पूरा सनातन जो संदर्भ है उसमें जो बातें कही गई हैं वो सब अवैज्ञानिक है?
अगर अवैज्ञानिक होता तो आज सूर्य पर ग्रह नहीं जाता भारत का, चंद्रमा पर नहीं पहुंच पाता। तो वैज्ञानिक आधार पर ही सनातन आधारित है और इसके मूल में विज्ञान है। विज्ञान की बदौलत ही सनातन का आज प्रभाव है और तमाम कोशिशों के बावजूद ये नष्ट नहीं हुआ। और इसके एक एक चीज़ में विज्ञान है, इसके एक एक विधि व्यवहार में विज्ञान है। भले वो धर्म की आड़ में उसको ये कर दिया गया, छिपा दिया गया है कि धर्म के नाम पर लोग कम से कम करें, हो सकता है कि दूसरे ये में कहने पर ना करें, मगर धर्म के नाम पर लोग सहमत हो जाते हैं, करते हैं। तो अब इसका एक दूसरा जवाब यही है कि जो बुद्धिहीन है उनसे बहस नहीं करना चाहिए, तर्क नहीं करना चाहिए।
तो पैसा ले लेना।
तो ऐसे लोगों को पाँच रुपया मैं अपनी ओर से दे करके बहस को समाप्त करना चाहता हूँ।
तो चलिए, ये थी आज की हमारी बातचीत। आपने सुना कि किस तरह से कुछ खास तरह के लोग जो सनातन परंपरा, हिंदू और हिंदू परंपराओं के खिलाफ जो बोल रहे हैं, उसके पीछे कोई साजिश हो सकती है या केवल वोटों की राजनीति है, इस पर आप भी विचार करिएगा और अपने कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट लिखकर हमारी ये बातचीत आपको कैसी लगी वो ज़रूर बताइएगा। और जुड़े रहिए Live Bihar के साथ। Live Bihar पर हर तरह की खबरें और इस तरह की बातचीत को देखने के लिए आप हमेशा जुड़े रहिए Live Bihar के साथ। नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।